नमस्कार, मैं हूँ रेखा, मेरी Super Rasoi में आप लोगों का स्वागत है। और आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी missi roti और साथ में बनाएंगे tamater ki chutney. इस चटनी को आप पाँच से छः दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में रखकर। और ये जो missi roti है हम इसे एकदम तंदूर के तरीके से बनाएंगे, जैसे तंदूर में बनाते हैं ना, लेकिन बिना तंदूर के बनाएंगे, होटल रेस्टोरेंट में जैसे मिलती है। video को फुल वॉच कीजिएगा, अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि आने वाली video के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए बना लेते हैं बहुत ही टेस्टी missi roti और साथ में बनाएंगे चटनी। तो देखिए सबसे पहले tamater ki chutney बनाएंगे। उसके लिए यहाँ पर मैंने पांच टमाटर लिए थे और लाल लाल कलर के टमाटर लिए। देखिए इससे क्या होगा ना, चटनी का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। तो इस तरह से बड़े बड़े पीसेस में कट कर लीजिएगा क्योंकि हमें इसे पीसना ही होगा। तो सारे मिक्सी के जार में डाल देती हूँ। अब यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज का प्याज लिया था, उसे भी इस तरह से मोटा मोटा ही कट किया है। देखिए ये भी इसमें डाल देते हैं। और बीस से पच्चीस लहसुन की कलियाँ ली हैं मैंने, थोड़ा सा अदरक लिया है, उसे छील कर धो लिया था। लहसुन को भी अच्छे से धो लीजिएगा और इसमें ऐड कर दीजिए। अब यहाँ पे देखिए दो से तीन मैंने लाल मिर्च ली है, जो गीली वाली लाल मिर्च आती है ना वो ली है। अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पर हरी मिर्ची का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, ये तीखा नहीं है ज़्यादा, कश्मीरी लाल मिर्ची कलर अच्छा आएगा। आधा चम्मच यहाँ पर धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, हल्दी बहुत ज़्यादा मत डालना। अब यहाँ पर देखिए आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ, स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा और थोड़ा सा पानी डालकर इसे पीस लीजिएगा। एकदम बारीक फाइन पेस्ट इसका बनाना है। यहाँ देखिए मैं आपको पीस कर दिखा देती हूँ। ये देखिए अच्छे से इसे पीस लिया है, मोटे चंक्स नहीं होने चाहिए, ध्यान रखिएगा इस बात का। तो ये अच्छे से पीस चुकी है। अब इसे हम छोंक लगाएंगे। तो गैस पर मैंने कढ़ाई रखी है और कढ़ाई में दो बड़े चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल थोड़ा सा ज़्यादा ही जाता है इसमें, तो ऑयल को अच्छे से गर्म होने देते हैं। ऑयल गर्म हो चुका है। यहाँ पर डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, आधा छोटा चम्मच कुटी हुई सौंफ। आप यहाँ पर साबुत सौंफ भी ले सकते हैं। यहाँ पर आधा छोटा चम्मच ले रही हूँ मैं मगरेला सीड, जिसे कलौंजी कहते हैं, इससे टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। दो पिंच हींग भी डाल दीजिएगा, स्वाद बहुत बढ़िया आएगा चटनी का। और अच्छे से सभी मसालों को चटकने दीजिए। यहाँ पर देखिए हमारे सभी मसाले जो अच्छे से चटक गए हैं। अब इसमें जो हमने tamater ki chutney पीस कर रखी थी ना, वो इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारा पेस्ट इसमें डाल दिया है और जार में थोड़ी सी चटनी लगी हुई ना, तो थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, बहुत ज़्यादा पानी मत डालिएगा। तो यहाँ पर थोड़ा सा पानी डाला है मैंने, देखिए दो से तीन चम्मच ही डालिए, ज़्यादा नहीं डाला है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए और बढ़िया सा उबाल आने दीजिए। अब यहाँ देखिए चटनी में जो है अच्छा सा उबाल आ रहा है। अब इसे क्या करेंगे, ढककर पकाएंगे, क्योंकि चटनी है ना बहुत छींटे मारती है। तो इसे ढक दीजिए और ढकने के बाद आप बीच बीच में इसे थोड़ा ढक्कन हटाकर चला सकते हैं। ये देखिए जिस तरह से मैं चला रही हूँ ना, आप इस तरह से थोड़ा ढक्कन हटाकर चला दीजिएगा। फिर से ढक देते हैं। तो देखिए चटनी को फिर से चेक कर लेते हैं। यहाँ देखिए चटनी देखिए किस तरह से ऑयल छोड़ने लगी है, लेकिन इसे थोड़ा और पकाएंगे।
तो मैं इसे ढक देती हूँ और पकने देती हूँ। अब यहाँ देखिए सात से आठ मिनट हो चुकी है चटनी को पकाते हुए मुझे, और चटनी जो है हमारी बढ़िया से पक चुकी है। किस तरह से इसने ऑयल छोड़ दिया है और जो मसाला सा आपको दिख रहा है ना, चटनी एकदम दानेदार दिख रही है। इस तरह से पता लग जाता है कि आपकी चटनी है ना अच्छे से बन चुकी है। ये देखिए, और कलर देखिए कितना प्यारा है, मैं आपको पास से दिखा देती हूँ। ये देखिए टमाटर जो हमने लाल लाल लिए थे और कश्मीरी लाल मिर्च का इस्तेमाल किया था तो कलर बहुत ही प्यारा आता है। तो टमाटर है ना लाल ही लीजिएगा, ये बहुत बढ़िया लग रही है। आप इसे पराठों के साथ, पूरी के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो चटनी बनकर तैयार हो चुकी है। तो इसे क्या करेंगे, गैस ऑफ कर देंगे और ढक कर रख देंगे। और जो हमारी missi roti है उसके लिए थोड़ा सा मसाला तैयार करेंगे, बहुत ही बढ़िया और टेस्टी बनाने के लिए। तो यहाँ पर देखिए फ्राई पैन में मैं डाल रही हूँ दस से पंद्रह काली मिर्च, आधा चम्मच मैंने यहाँ पर कुटा हुआ खड़ा धनिया लिया है। आपके पास साबुत वाला ना तो वो ले लीजिएगा, मेरे पास कुटा हुआ था इसलिए मैंने ये ले लिया। अब यहाँ पर आधा चम्मच जीरा ले रहे हैं। इन सभी मसालों को हमें क्या करना है, गैस पर थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है। तो गैस मैंने ऑन कर लिया है। एक से आधे मिनट के लिए पकाना है, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है इसे। हल्का सा कलर आने लग जाएगा और खुशबू आने लग जाएगी आपको इसे पका। तो यहाँ देखिए बस ये पक चुके हैं, इससे ज़्यादा इसे नहीं पकाएंगे। तो चलिए अब गैस को ऑफ कर देते हैं और इसे ठंडा कर लेते हैं। यहाँ देखिए ठंडा करने के बाद मैं इसे खलबत्ते में डाल लेती हूँ। और ये देखिए पैन हमारा गर्म है, तो क्या करेंगे, यहाँ पर एक चम्मच कसूरी मेथी ले रही हूँ। इससे क्या होगा ना, ये अच्छे से रोस्ट हो जाएगी और इसकी नमी खत्म हो जाएगी। तो इससे पहले मसाले को कूट लेते हैं अच्छे से। और पैन में हमने कसूरी मेथी डाली है ना, तो ये अच्छे से भुन जाएगी, अलग से भूनने की जरूरत नहीं पड़ेगी हमें। देखिए इस तरह से यहाँ देखिए मसाला भुन कुट चुका है, अच्छे से तैयार कर चुका है। आप मिक्सी में पीस सकते हैं। तो मसाला भी तैयार है, कसूरी मेथी भी अच्छे से भुन चुकी है। अब यहाँ पर मैंने एक बड़ी सी परात ली है, इसमें छन्नी लगाई है। यहाँ पर दो कप डाल रही हूँ बेसन। बेसन आपके पास जैसा भी हो ले लीजिएगा, मोटा बारीक जैसा भी हो। तो अच्छे से इसे छान लीजिएगा, बेसन को छानना बहुत ज़रूरी है। यहाँ देखिए मैंने बेसन को छान लिया है। अब इसी कप से माप कर मैं डाल रही हूँ यहाँ पर एक कप गेहूं का आटा। अब यहाँ पर कुछ मसाले इसमें ऐड करेंगे। सबसे पहले जो मसाला हमने पीस कर रखा था ना, वही इसमें ऐड कर देती हूँ। अब यहाँ पर आधा छोटा चम्मच अजवाइन डाल रही हूँ, थोड़ा सा क्रश करके डालिएगा ताकि खुशबू बहुत बढ़िया है। अब यहाँ पर देखिए मैंने अनार दाना लिया है, उसे बारीक पाउडर बना लिया था इस तरह से। अगर आपके पास हो तो डालिए, लेकिन इसमें ज़रूर डाला जाता है। missi roti में होटल या ढाबों पर जब बनती है ना तो इसे ज़रूर डाल देते हैं। अब यहाँ पर आधा छोटा चम्मच डाल रही हूँ लाल मिर्ची पाउडर, दो चुटकी हल्दी लिए, बहुत ज़्यादा हल्दी नहीं लेनी है। अब यहाँ पर देखिए दो चुटकी जितना है चिली फ्लेक्स लिया है, कुटी हुई लाल मिर्च, आप दोनों में से एक डाल सकते हैं। अब यहाँ पर डालेंगे कसूरी मेथी जो हमने पैन में डालकर रखी थी। देखिए इस तरह से अच्छे से तैयार हो गई है, तो थोड़ा सा रब करते हुए डाल दीजिएगा। एक मैंने हरी मिर्च ली थी, उसे बारीक कट कर दिया था, ये भी डाल देते हैं। और यहाँ पर देखिए मैंने लहसुन लिया है, लहसुन को मैंने ग्रेट कर लिया है। आप यहाँ पर अदरक भी डाल सकते हैं।
और यहाँ पर एक प्याज लिया था, उसे बारीक चॉप कर लिया। इस बात का ध्यान रखिएगा, प्याज को आपको बहुत ज़्यादा बारीक चॉप करके ही डालना है। अब यहाँ पर हरा धनिया है, उसे बारीक बारीक कट करके मैं डाल देती हूँ। देखिए मैंने हरे धनिया की पत्तियाँ ली हैं और जो डंठल होते हैं ना, जो कच्चे कच्चे डंठल होते हैं, उन्हें ज़रूर डालिएगा। तो यहाँ देखिए मैंने इस तरह के डंठल लिए हैं और इन्हें भी बारीक बारीक करके डाल देंगे। इसमें खुशबू बहुत ही बढ़िया आती है और इस roti में तो गजब लगती है। आप पराठों में जब बनाए ना पराठे, तब भी उसे डाल सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है। तो बारीक बारीक करके डाल दीजिएगा। देखिए जिस तरह से मैं डाल रही हूँ। अब यहाँ पर आधा चम्मच डालेंगे नमक, स्वाद के अनुसार डाल लीजिएगा। और एक टेबल स्पून डालूंगी मैं यहाँ पर देसी घी। आप तेल भी ले सकते हैं, लेकिन देसी घी डालेंगे ना टेस्ट बहुत बढ़िया आएगा। सभी को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो यहाँ देखिए सभी को मिला लेती हूँ बढ़िया से। सभी मसाले और घी अच्छे से मिक्स होने के बाद इसका आटा लगाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने पानी लिया है। पानी आपको थोड़ा थोड़ा करके डालना है, क्योंकि बेसन है ना, पानी बहुत कम पीता है, तो थोड़ा थोड़ा ही डालिएगा, वरना बहुत ज़्यादा पतला हो जाएगा। तो आटा आपको जैसे रोटियाँ बनाते हैं ना, वैसे उससे थोड़ा सा टाइट रख लीजिएगा। अब यहाँ देखिए मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए उसका आटा लगा रही हूँ। ये हाथों के चिपकता है तो ध्यान रखिएगा, थोड़ा थोड़ा ही पानी डालिएगा। अब यहाँ देखिए आटा हमारा अच्छे से लग चुका है। अब क्या करेंगे, थोड़ा सा यहाँ पर मैं घी ले रही हूँ ताकि हाथों के ना चिपके और अच्छे से इसे मसल लेते हैं। तो इसे थोड़ा मसल लेती हूँ। देखिए इस तरह से आटा हमारा तैयार हो चुका है। अब क्या करेंगे, इसे ढक कर रखेंगे हम। ये देखिए मैंने इसे अच्छे से मसल लिया है और देखिए आटा देखिए जैसे रोटियां बनाते हैं उसे थोड़ा सा हार्ड रखा है। ढक दीजिए, 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद हम देखेंगे। यहाँ देखिए 10 से 15 मिनट हो चुकी है, आटा अच्छे से सेट हो चुका है। देखिए थोड़ा सा और चिकना करेंगे इसे इस तरह से। अब जैसे roti बनाते हैं ना वैसा छोटा सा पोर्शन तोड़ना है आपको। आप चाहे तो मोटी बना सकते हैं या और भी पतली बना सकते हैं, लेकिन ये roti ना थोड़ी सी मोटी बनती है, तो roti से थोड़ी सी मोटी रख लीजिएगा। अब यहाँ पर देखिए एक पोर्शन ले लिया है और इस तरह से मैंने पेड़ा बना लिया है और चकला बेलन लिया है। सूखा आटा डालिए और roti बना लीजिए। तो roti बहुत ज़्यादा पतली मत कीजिएगा और ये roti थोड़ी चिपकती है तो आप इस पर सूखा आटा ज़रूर लगाइएगा। अब यहाँ देखिए मैंने roti को बेल लिया है और किस तरह का रखा है मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए roti हमारी तैयार हो चुकी है। ये देखिए roti मैंने कैसी रखी है, इस तरह से रखी है। देखिए थोड़ी सी मोटी है। तो देखिए मैं दो तरीके आपके साथ शेयर करूंगी। यहाँ पर क्या करेंगे, पहले तंदूर वाला तरीका बताऊंगी जो होटल में मिलता है ना। तो यहाँ पर थोड़ी सी मैंने धनिया पत्ती डाली है, थोड़ी सी मैंने कलौंजी डाली है और इसे थोड़ा सा इस तरह से चला दीजिएगा। अब roti को क्या करना है, आपको उठाकर उल्टा करना है। ये जो धनिया वाली साइड थी ना उसे नीचे रखना है इस तरह से, और इस साइड में आपको लगाना है पानी और अच्छे से पानी लगा दीजिए। और गैस पर मैंने तवा रखा था, वो अच्छे से गर्म हो चुका होगा।
तो देखिए तवा हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। देखिए पानी के छींटे लगाकर देख रही हूँ, अच्छे से गर्म है। तो यहाँ पर जो roti थी ना उस पर पानी लगाया था, वो वाली साइड आपको नीचे रखनी है और जो धनिया वाली साइड है वो ऊपर रखनी है। तो ये देखिए अच्छे से दबा दिया है ताकि roti हटे ना। और जब roti ऊपर से थोड़ी ड्राई हो जाए और इस तरह से बबल्स आपको दिखने लगे, तब आपको पता लग जाएगा कि roti अच्छे से नीचे से पक चुकी है। तब आपको क्या करना है, गैस को मीडियम कर लेना है और तवे को इस तरह से हाथ में उठा लेना है और इस तरह से इसे सेक लेना है। ये तरीका होता है तंदूरी roti बनाने का। तंदूरी roti, missi roti, ये देखिए ये होटल रेस्टोरेंट में मिलती है। देखिए इस तरह से बनाते हैं, लेकिन उनके पास तो क्या होता है, बड़ा सा तंदूर होता है, उसमें वो पकाते हैं, लेकिन हमारे पास ये सब नहीं है तो हम यहाँ पर तवे पर ही इसे बना रहे हैं। तो इस तरह से देखिए घुमाते हुए सेक लीजिएगा, जिस साइड से आपको लगे कि कच्ची है आप उसी साइड से इसे इस तरह से पका लीजिएगा। अब यहाँ देखिए roti का कलर कितना प्यारा आ गया है। देखिए roti तैयार हो चुकी है। तो देखिए ये वाला तरीका है जो मैंने आपके साथ शेयर किया है, लेकिन जो सादा वाला तरीका है वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। जैसे रोज़ roti बनाते हैं ना वैसा, तो अच्छे से पलटा लीजिए, निकाल लीजिए, roti आराम से निकल जाएगी। और देखिए पीछे से कितने अच्छे से पकी है, बहुत ही प्यारा कलर आ गया है। अब आप इसके ऊपर बटर लगा कर खाइए या मक्खन लगा कर खाइए या फिर आप इस पर घी लगाइए मेरी तरह। मैं यहाँ पर घी लगा रही हूँ देखिए। तो चलिए ये बन चुकी है। अब यहाँ पर तवा हमारा गर्म है तो एक roti और डाल देते हैं। roti पर आपको धनिया पानी कुछ नहीं लगाना है, सादा इस तरह से डाल देना है देखिए। और जब ये साइड पक जाए तब आपको इसकी साइड पलट देनी है। तो चलिए इसे पलट देते हैं। गैस को यहाँ पर मैंने मीडियम किया हुआ है और जब नीचे वाली साइड भी अच्छे से पक जाए तब आपको एक कपड़ा लेना है, साफ वाला कपड़ा, उससे roti को इस तरह से प्रेशर देते हुए दबाते हुए सेक लीजिएगा। ऐसे roti हम रोज़ बनाते हैं ना घर में, वैसे इसे बना सकते हो, बहुत easy तरीका है। अच्छे से घुमाते हुए पका लीजिएगा, दोनों साइड से अच्छे से पक जानी चाहिए roti आपकी। अब यहाँ देखिए roti अच्छे से पक चुकी है, तो इस पर भी लगा देंगे हम घी। तो roti और चटनी दोनों तैयार है। तो चलिए फटाफट से इसे सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए डाल लेती हूँ चटनी सबसे पहले हमारे टमाटर की। और यहाँ पर मैंने रायता भी रखा है, इसके साथ सर्व किया है। आप इसे रायते के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। और यहाँ पर हमारी missi roti बहुत ही टेस्टी लगती है। video अच्छी लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली video की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। और आपको रेसिपियां कैसी लगती है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए हमारी थाली बनकर तैयार है। और इस missi roti को आप ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगती है। आप सिंपल दही के साथ भी इसे खाएंगे ना तो बहुत स्वादिष्ट लगेगी। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।